Hello friends and welcome to my channel Apna insurance Wala. Hello friends, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एलआईसी का जो नया प्लान आया है जीवन धारा सेकंड। एलआईसी का नया प्लान जीवन धारा सेकंड एक एन्युटी प्लान है। एलआईसी ने यह प्लान 22 जनवरी 2024 को लॉन्च किया है। एलआईसी का ये plan non link non participating individual annuity plan है। इसका मतलब ये बहुत लो रिस्क वाला प्लान है। यह प्लान एलआईसी ने खासकर उन लोगों के लिए डिज़ाइन किया है जो अपनी पेंशन के लिए सेविंग करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, जब आपके बच्चे बड़े हो जाते हैं तब आपकी उम्र भी ज़्यादा हो जाती है। आप पहले जैसे जवान नहीं रहते, आपकी काम करने की शक्ति भी कम हो जाती है, आपकी नौकरी भी नहीं रहती। ऐसे समय में आपको अपने डेली खर्च के लिए हर महीने कुछ पैसों की ज़रूरत होती है और इन पैसों के लिए आपको किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े, इसलिए आपकी इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए एलआईसी की जीवन धारा सेकंड योजना बनाई गई है। इस प्लान को लेने के लिए मिनिमम एज होगी 20 इयर्स की और मैक्सिमम एज 65, 70 और 80 इयर्स तक ले सकते हैं। मैक्सिमम एज इस बात पर निर्भर करता है कि आपने एन्युटी के लिए कौन सा ऑप्शन चुना है। इस प्लान में आप दो तरीके से प्रीमियम भर सकते हैं, एक है Single Premium और दूसरा है Regular Premium. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे केवल Single Premium की और अपने नेक्स्ट वीडियो में हम आपको डिस्कस करेंगे Regular Premium के बारे में। Single Premium में आपको केवल एक ही बार पैसा जमा करना पड़ता है और आप इसमें एक साल से लेकर पंद्रह साल तक का डिफरमेंट पीरियड चुन सकते हैं। मैं आपको यहाँ बताना चाहती हूँ कि अगर आप पाँच साल का डिफरमेंट पीरियड चुनते हैं तो आपको पेंशन पाँच साल के बाद मिलनी शुरू होती है। अगर आप एक साल का डिफरमेंट पीरियड चुनते हैं तो आपकी उम्र तीस साल से कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप पाँच साल का डिफरमेंट पीरियड चुनते हैं तो आपकी उम्र पच्चीस साल से कम नहीं होनी चाहिए। Single Premium ऑप्शन में आपको लाइफ टाइम एन्युटी मिलती है और बाद में परिवार को जमा पैसे वापस मिल जाते हैं। आइए एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक मिस्टर रमेश है जिनकी उम्र तीस साल है और एक साल का डिफरमेंट पीरियड चुनकर इन्होंने दस लाख रुपए का प्लान इन्वेस्ट किया है। तो मिस्टर रमेश को एक साल बाद यानी इकतीसवें साल में sixty four thousand four hundred rupees की सालाना एन्युटी यानी पेंशन मिलेगी और यह पूरे जीवन भर मिलेगी और मिस्टर रमेश के ना रहने के बाद दस लाख रुपए उनके परिवार को वापस कर दिए जाएंगे। अब अगर मिस्टर रमेश पंद्रह साल का डिफरमेंट पीरियड चुनते हैं तो वही दस लाख रुपए उन्होंने इन्वेस्ट किए हैं, तो थर्टी प्लस फिफ्टीन यानी फोर्टी फाइव यानी फोर्टी सिक्सवें साल से उन्हें one lakh sixty three thousand rupees हर साल मिलने लगेंगे और बाद में दस लाख रुपए उनके परिवार को मिल जाएंगे।
यहाँ पर मैं एन्युटी वर्ड का बार बार यूज़ कर रही हूँ, पेंशन नहीं कह रही हूँ, क्योंकि पेंशन 60 साल के बाद ही मिलती है, जबकि एन्युटी तुरंत ही मिलनी शुरू हो जाती है। यह आपके द्वारा चूज़ किए डिफरमेंट पीरियड पर डिपेंड करता है। Single Premium के केस में आप कभी भी इस पॉलिसी को सरेंडर करा सकते हैं और कभी भी आप इस पॉलिसी पर लोन ले सकते हैं। इस प्लान को लेने के लिए आपको प्रपोजल फॉर्म 443 भरना पड़ता है।
Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.